Hello students, कैसे हो आप लोग? सब बढ़िया? चलिए, होली तो सेलिब्रेट आप लोग कर लिए होंगे, दो दो दिन होली मना लिए होंगे, तो अब कलर वलर छूटा कि नहीं छूटा जल्दी से बताइए हमें कमेंट बॉक्स में। और नहीं भी छूटा तो कोई बात नहीं, आज तो संडे है, आराम से एंजॉय करिए। आज हमारे वीडियो को देखिए अच्छे से, देख करके कुछ क्वेश्चंस आंसर करिए, उसके बाद फिर एक बार कलर छुड़ाइएगा। मंडे से ना आना है भाई स्कूल, है ना। चलिए, तो आज गाइज क्या करने वाले हैं, आज हम लोग कुछ क्वेश्चन आंसर, जैसा कि लास्ट वीडियो में मैंने बताया था, कुछ क्वेश्चन आंसर हम लोग करेंगे हेरिडिटी चैप्टर का, सीखेंगे कि किस तरह के क्वेश्चन बोर्ड में पूछे जाते हैं और हमें आंसर किस वे में देना है, कैसे हमें लिखना है, है ना। तो चलिए गाइज जल्दी से वीडियो को करते हैं शुरू। Okay guys, so here you can see I have taken the topic heredity and evolution part 3. Heredity and evolution का थर्ड पार्ट ये है, ऑफ कोर्स टेंथ बायो का है, हेरिडिटी है एंड आज पंद्रहवां दिन है। आज के पहले जितने भी चौदह वीडियोस अपलोड हुए हैं सबके लिए यहाँ प्लेलिस्ट का लिंक जो है अपीयर हो रहा होगा गाइस, तो यहाँ के लिंक पे आप क्लिक कर सकते हो, उसे आप पूरा प्लेलिस्ट चेक कर सकते हो। आपको फिर जिस भी टॉपिक में दिक्कत लगता है उसके वीडियोज़ को देख करके या उससे रिलेटेड क्वेश्चंस हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। कुछ क्वेश्चंस हमने ले लिया है आज के लिए हेरिडिटी चैप्टर से। ऑलरेडी इसको मैंने कंप्लीट कर लिया, दो पार्ट में वीडियो मैंने दिया था। फर्स्ट पार्ट ऑफ वीडियो में मैंने आपको क्या बताया था, है ना, तो इसका जो फर्स्ट पार्ट ऑफ वीडियो आपका आया था तो उसमें मैंने आपको इंट्रोड्यूस किया था मेनली पहले कि जो वेरिएशंस होते हैं वो कितने तरह के होते हैं, हेरिडिटी क्या होता है, है ना। फिर मैंने ट्रेट्स बताए थे कि ट्रेट्स कितने तरह के होते हैं, ट्रेट्स कहा किसको जाता है, कैरेक्टरिस्टिक्स को कहा जाता है कि किसको कहा जाता है, ये सारी चीज़ें मैंने आपको बताया था। फिर मैंने आपको बताया था ग्रेगर जॉन मेंडल के बारे में कि ग्रेगर जॉन मेंडल जो हैं कौन हैं और इन्होंने अपना क्या कंट्रीब्यूशन दिया है हमारे हेरिडिटी में, यानी इनहेरिटेंस में, क्योंकि इनको फादर ऑफ जेनेटिक्स या फादर ऑफ इनहेरिटेंस कहा जाता है, तो इन्होंने क्या अपना योगदान दिया ये मैंने बताया था। सेकेंड वीडियो में फिर मैंने आपको क्या बताया, आपको मैंने मेंडल के लॉज बताए, मेंडल के तीन लॉ थे तो तीनों लॉ को मैंने बताया, मेंडल्स लॉ, इनके लॉ को बताया, डोमिनेंस वाला लॉ, सेग्रीगेशन वाला लॉ और इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट वाला लॉ, तो तीन लॉ मैंने आपको बताया था। फिर मैंने आपको मोनो हाइब्रिड हाइब्रिडेशन का क्रॉस करना सिखाया, तो मोनो हाइब्रिड हाइब्रिडेशन के एफ वन जनरेशन में सारे के सारे प्रोजेनी जो मिले थे वो कैसे मिले थे, या तो आप capital B small B type वाले कह सकते हो, जिसको क्या कहा जाता है, हेट्रोजाइगस कहा जाता है गाइस। इसके बाद जो एफ टू जनरेशन मिला वो आपको थ्री रेशियो वन में मिला, तीन जो है पर्पल फ्लावर टाइप वाले, एक जो है वाइट फ्लावर टाइप वाले, या तीन टॉल वाले एक स्मॉल वाले, आप ऐसा भी बोल सकते हो।
उसी तरह फिर हम लोग डाई हाइब्रिड हाइब्रिडाइजेशन कराए थे, तो डाई हाइब्रिड हाइब्रिडाइजेशन कराने में आपका जो एफ वन जनरेशन मिला था वो आपको कुछ Y Y capital R capital R type में मिला था, जिसको हम लोग क्या कह सकते हैं, हम लोग Y cap Y small Y capital R small R ऐसे टाइप में मिला था, जिसको हम लोग क्या कह सकते हैं कि येलो एंड राउंड सीड ही थे। लेकिन इनके एफ टू जनरेशन जब हुए थे तो एफ टू जनरेशन में एक रेशियो आ गया था nine ratio three ratio three ratio one आ गया था गाइज। तो अगर आपने ये वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो आप डेफिनेटली आई बटन पे वही लिंक जो है फ्लैश हो रहा होगा, तो वहाँ पे आप क्लिक करके देख सकते हो और इसको समझ सकते हो फिर से। तो चलिए मेनली यहाँ पे आज हमने आपके लिए लाया है क्वेश्चन आंसर। तो चलिए पहला क्वेश्चन शुरू करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है गाइज यहाँ, व्हाट इज जीन पूछा जा सकता है इस तरह के क्वेश्चन। क्या बताओगे सिंपली जीन क्या है भाई? तो जीन जो है यूनिट ऑफ इनहेरिटेंस है, यहाँ पे आपको इस वे में बताना होगा। और ये भी बोल सकते हो gene is the part of chromosome, chromosome का पार्ट है जो कंट्रोल करता है पूरे अपीयरेंस को कि हेरिडिटी में या हेरिडिटी के कैरेक्टरिस्टिक्स में कौन-कौन से अपीयरेंस वहां पे शो होंगे, इसको पूरा कंट्रोल करता है। तो इसको क्या कहा जाता है? जीन कहा जाता है गाइस। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन है what is a sex chromosome. Sex chromosome क्या होता है? तो सेक्स क्रोमोसोम एक ऐसा क्रोमोसोम होता है जो ऑपरेट करता है जेंडर को, कि जेंडर के डिटरमाइन हो सके या सेक्स डिटरमाइन हो सके, इस चीज़ को बतलाता है, स्पेसीज में बतलाता है। मैंने आपको चार तरह के सेक्स डिटर्मिनेशंस भी बताए थे, ह्यूमन बींग्स में कैसा होता है, इंसेक्ट्स में कैसा होता है, है ना, मॉथ्स या बटरफ्लाइज में कैसा होता है, सबके बारे में मैंने बताया था। अब मेनी एनिमल्स, कई सारे एनिमल्स हुए हैं जिनमें दो अलग-अलग तरह के सेक्स क्रोमोसोम होते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए ह्यूमन बीइंग में देखा जाए तो लार्ज एक्स क्रोमोसोम होते हैं और मच स्मॉलर वाई क्रोमोसोम होते हैं। तो दो एक्स क्रोमोसोम अगर आ गए तो ये फीमेल, अगर एक एक्स और एक वाई क्रोमोसोम आ गए तो ये मेल। तो ऐसा मैंने बताया था गाइज आप लोगों को। चलिए अब आगे बढ़ते हैं फिर थर्ड क्वेश्चन पे कि देखिए थर्ड क्वेश्चन हमारा क्या कहता है। तो वही, सॉरी ये तो मैं फिर से फर्स्ट क्वेश्चन पे आ गया, एक minute, let me go to the third question. हाँ, तो थर्ड क्वेश्चन देखिए है कि the sex of the children is determined by the what, किस चीज से डिटरमाइन होता है? They inherited from their father and not by their mother. क्या सेक्स क्रोमोसोम जो होता है वो जैसे भी डिटरमाइन होता है तो वो इनहेरिटेड होते हैं फादर से, मदर से नहीं होते हैं, इसको जस्टिफाई करिए। तो इसको जस्टिफाई करने में गाइज आपको मैंने उस दिन बताया था कि जैसे जो मेल है, मेल में एक्स एंड वाई क्रोमोसोम है, फीमेल में दोनों ही एक्स क्रोमोसोम है। तो फीमेल पे कहाँ डिपेंडेंसी हुई, फीमेल से कहाँ से इनहेरिटेड होंगे? फीमेल से जब भी होंगे तो दोनों में से कोई भी क्रोमोसोम आएगा तो एक्स ही आएगा, लेकिन मेल से आएगा तो या तो एक्स आ सकता है या तो वाई हो सकता है। यानी इनहेरिटेड जो होंगे वो किससे होंगे, मेल से ही होंगे।
तो वही देखिए यहाँ लिखा हुआ है कि it is because the child who inherited an X chromosome from her father will be a girl and one who inherited Y chromosome from his father will be a boy, but all the child children inherited X chromosome from mother. Mother से तो X ही मिलता है, Y कभी मिलता ही नहीं, क्योंकि मदर में दोनों ही क्रोमोसोम X क्रोमोसोम होते हैं। तो इसलिए कह सकते हैं कि मदर इनहेरिटेड नहीं कराते हैं उनका जेंडर, जो जेंडर इनहेरिटेड कराते हैं वो फादर कराते हैं। गाइज इसके बारे में बहुत ज़्यादा सोसाइटी में इंसेप्शंस भी है, बहुत ज़्यादा सोसाइटी में एक इविलनेस भी है, बुराइयां भी हैं। कई बार जैसे सासू माँ टाइप के जो लोग होते हैं वो जनरली बहुओं को ऐसा कहती हैं कि नहीं तुम्हारी वजह से जो है लड़की हो गई, लड़का नहीं हुआ, जबकि ऐसा नहीं है। कोई भी फीमेल की वजह से लड़का या लड़की नहीं होता, फीमेल में तो दोनों ही क्रोमोसोम एक्स क्रोमोसोम है, तो उनसे डिटर्मिनेशन का कोई अफेक्ट होता ही नहीं है, जो भी होता है वो मेल से होता है। ओके गाइस, तो वही चीज़ यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा हुआ है और पूछ करके डिस्क्राइब किया हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे, चौथे क्वेश्चन पे। तो चौथा क्वेश्चन में देखिए कहा गया है describe briefly the four ways, चार तरीके बताएं in which the individual with a particular trait may increase in a population. Population में इंक्रीज हो सके ऐसे पार्टिकुलर चार ट्रेट ट्रेट के बारे में बताते हुए, इंडिविजुअल के बारे में बताते हुए चार तरीके बतलाइए। तो देखिए यहाँ पे फोर वेज क्या क्या हैं जिन फोर वेज से किसी इंडिविजुअल पार्टिकुलर ट्रेट का जनसंख्या पॉपुलेशन इंक्रीज हो सकता है। पहला है गाइज, ये sexual reproduction result in the two into variations. जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है वही वेरिएशंस लाता है, तो वेरिएशंस लाता है तो यहाँ पे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होना चाहिए, तभी ये वेरिएशंस आपको देखने को मिलेंगे और उनके पॉपुलेशन में इंक्रीज देखने को मिलेगा। दूसरा है कि the individual with the special trait survive the attack of the predators and multiply while the other will perish. कहता है कि वो इंडिविजुअल जिसमें कुछ स्पेशल ट्रेट हैं वही सर्वाइव करता है इन फ्यूचर के जो भी तरह के अटैक्स हैं या जो भी तरह के प्रेडेटर्स हैं उन पे अटैक करके उनसे बचता है, वो सर्वाइव करता है और अपने आप को मल्टीप्लाई करता है। और दूसरे जो अदर रह गए जो स्पेशल ट्रेट्स नहीं है वो सर्वाइव नहीं कर पाते हैं, वो पेरिस हो जाते हैं। नेक्स्ट है guys third phenomena, third way कि genetic drift provide the diversity without any adaptation. Genetic drift जो है उसकी वजह से भी ऐसा होता है। और फोर्थ जो है वो है variation in species may lead to the increase the survival of individual. अगर उनमें वेरिएशंस काफ़ी ज़्यादा आता है स्पेसीज में तो उसकी वजह से भी उनका सर्वाइवल का चांस बढ़ता है और उनका पॉपुलेशन इंक्रीज होता है। तो ये चार रीजन थे जिन चार रीजन से कोई भी इंडिविजुअल पार्टिकुलर ट्रेट का है तो उनका पॉपुलेशन इंक्रीज हो सकता है। ओके गाइस, चलिए अब आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, पांचवा क्वेश्चन।
तो पांचवा क्वेश्चन है, distinguish between the acquired and inherited traits, giving one example of each, and why are the traits acquired during the lifetime of an individual not inherited. अब देखिए क्या कहता है, पहले तो बोला गया कि एक्वायर्ड और इनहेरिटेड ट्रेट में डिफरेंस बताओ। तो एक्वायर्ड ट्रेट क्या होता है, जो कैरेक्टरिस्टिक्स हमने अपने लाइफ के ड्यूरिंग अचीव किए हैं, जो गेन किए हैं, लाइफ टाइम के ड्यूरिंग गेन किए हैं, तो उस तरह के ट्रेट को, उस तरह के कैरेक्टरिस्टिक्स को एक्वायर्ड ट्रेट कहा जाता है। जैसे एग्जाम्पल के लिए आपको बताए थे लॉस ऑफ वेट या गेन ऑफ वेट या मसल्स फॉर्मेशन या नॉलेज गेन होना, ये सारी चीज़ें जो है एक्वायर्ड ट्रेट में आता है, तो आप इसको एक्वायर्ड ट्रेट में दे सकते हैं गाइस। दूसरा है इनहेरिटेड ट्रेट। इनहेरिटेड ट्रेट जो कि ट्रांसमिट हुआ है पार्टिकुलर कैरेक्टरिस्टिक्स जो पेरेंट से ऑफस्प्रिंग में, ऐसे पार्टिकुलर कैरेक्टरिस्टिक्स को ट्रांसफर होना इनहेरिटेड ट्रेट कहलाता है। जैसे उनका कलर ऑफ स्किन होना, आई का कलर होना, कर्ली हेयर होना, टॉलनेस या शॉर्टनेस होना, ईटीसी, ये सब। अब इसका ये तो इतना तक का आंसर हो गया। अब दूसरा है एग्जाम्पल के साथ देने कहा गया था, एग्जाम्पल भी मैंने दे दिया। अब कहा गया why are they acquired trait during the life time of an individual not inherited. तो एक्वायर्ड ट्रेट ये लाइफ टाइम के ड्यूरिंग क्यों गेन किया जाता है, एक्वायर्ड क्यों नहीं होते हैं? तो इसलिए जाता है, तो इसलिए क्योंकि एक्वायर्ड ट्रेट जितने भी हैं वो एक्वायर्ड ट्रेट हमारे सोमेटिक सेल्स में होते हैं, जर्म सेल्स में ये नहीं होते हैं। अगर ये जर्म सेल्स में होते, जो कि होते नहीं है, जर्म सेल्स में अगर होते तब ये इनहेरिटेड होते, लेकिन जर्म सेल्स में ये नहीं होते हैं। यही देखिए यहाँ लिखा हुआ can not change the DNA of the germ cell, germ cell का डीएनए चेंज नहीं कर सकता है, इसलिए एक्वायर्ड ट्रेट इनहेरिटेड नहीं हो सकता है। एक्वायर्ड ट्रेट एक्वायर्ड ही रह जाएगा, लाइफ टाइम अचीव होगा और अचीव होकर के फिर वो खत्म हो जाएगा। अगर वो पर्सन डेड हो गया तो उस पर्सन के साथ उसकी सारी क्वालिटीज चली जाएंगी, वो उसके प्रोजेनी में नहीं आ सकता है, यानी कि वो उसके जनरेशन में नहीं आ सकता है। ठीक है, तो यही चीज़ यहाँ पे बताया हुआ है गाइस। अब आगे मूव करते हैं अपने अगले सवाल पे। अगला सवाल देखिए यहाँ क्या है, तो अगला है the human beings who look so different from each other in the terms of color, size, look are said to the belong from same species. Why? Justify your answer. Human beings जो इतने सारे ह्यूमन बींग्स हैं, सबका कलर अलग है भाई, हम गोरे तुम काले, नहीं नहीं तुम ही गोरे भाई, चलो हम ही काले। तो जितने भी ये गोरा काला, लंबा चौड़ा, लंबा नाटा छोटा जो भी है, ये सब जितने भी तरह के वेरिएशंस हैं ह्यूमन बींग्स में दिखते हैं।
लेकिन फिर भी ऐसा क्यों कहा जाता है कि सारे ह्यूमन बीइंग सेम स्पेसीज से ही डेवलप हुए हैं, सेम स्पेसीज से ही बिलोंग करते हैं, इनको होमोसेपियंस भी कहा जाता है। तो ऐसा क्यों कहा जाता है, इसके बारे में जस्टिफाई करने का रहा है। तो कहा गया यहाँ आंसर गाइस कि ह्यूमन बीइंग्स को कहा जाता है कि सेम स्पेसीज से बिलोंग करते हैं, क्यों? क्योंकि उनके डीएनए स्टडीज़ में देखा गया है कि सबका डीएनए का जो क्राइटेरिया है वो कुछ एक ही तरह के, हाँ उनके अरेंजमेंट कुछ डिफरेंट है जिस वजह से उनका facial structure, length, breadth, height ये सब डिफर हुआ है, लेकिन बाकी उनका सेम है जो डीएनए मटेरियल्स हैं। इनमें कोई भी पर्सन हो 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स ही हैं, इसलिए number of chromosome is same, वही बात हो गई कि नंबर ऑफ क्रोमोसोम उनमें सेम होता है। All have a common ancestor, सबका एक कॉमन ही एंसेस्टर है जो चिंपैंजी माने जाते हैं। They interbreed among themselves to produce the fertile young ones on their kind, on their kind. मतलब जितने भी ह्यूमन बींग्स होते हैं वो इंटरब्रीड होते हैं अपने साथ के ही, अपने ही टाइप के फीमेल से, मतलब ह्यूमन बीइंग में ही होते हैं। तो इसलिए इनका कभी भी कोई वेरिएशन होने का चांसेस नहीं बनता है और ये सारे के सारे सेम स्पेसीज से बिलोंग भी करते हैं। जैसे प्लांट्स वगैरह में होता है कि रोज़ के प्लांट को कट करके किसी और के प्लांट में भी हम उसको शिफ्ट कर दिए, ग्राफ्ट कर दिए, ग्राफ्ट करके उगा दिए, लेकिन ये ह्यूमन बींग्स में नहीं हो सकता है कि ह्यूमन बींग्स को किसी और एनिमल से रिप्रोड्यूस करा करके कोई नया बना लिया जाए। हालांकि क्रिस थ्री, क्रिस थ्री आपने देखा होगा, तो उसमें एक काल नाम का जो विलन होता है वो विलन ह्यूमन बीइंग के भी जीन के थ्रू बनाता है ऐसा कई सारे, जिसको क्या तो वो बोला था मानवर, हाँ मानव और जानवर का कॉम्बिनेशन बनाता है, लेकिन ऐसा अभी तक पॉसिबल नहीं हुआ है। वो जस्ट एक इमेजिनेशन है with the respect of future reference, future reference के थ्रू वो जस्ट एक इमेजिनेशन है और इस इमेजिनेशन के बेसिस पे वो मूवीज़ बना है। लेकिन अगर यहाँ पे एक्चुअल देखा जाए तो जितने भी ह्यूमन बींग्स हैं या जितने भी होमोसेपियंस हैं वो होमोसेपियंस से ही रिप्रोड्यूस होते हैं। इस वजह से इनका जो आ, आ, कहा जाता है कि ये जो बिलोंग करेंगे वो सेम कैटेगरी से ही बिलोंग करेंगे, सेम स्पेसीज से। जबकि प्लांट्स में ऐसा नहीं होता है, प्लांट्स में एक प्लांट्स दूसरे तरह के प्लांट से भी ये रिप्रोड्यूस हो सकता है, तो वो सेम ही से बिलोंग करते हैं स्पेसीज, ये ऐसा नहीं भी कहा जा सकता है। तो ह्यूमन बींग्स में अगर ऐसा होने लगा तो मे बी इसमें भी कहा जाए कि वो सेम स्पेसीज से बिलोंग नहीं करते हैं। आगे अब देखो आगे फ्यूचर में क्या होगा अभी कौन जानता है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, क्वेश्चन नंबर सेवन की a blue colour flower plant denoted by capital B B, cross breed with the white flower plant small b b. State the color of the flower would you expect in their F1 generation. तो गाइज एक कैपिटल बी कैपिटल बी है, एक स्मॉल बी स्मॉल बी है, ये वाला ब्लू कलर है और ये वाला जो है वाइट कलर है। तो एफ वन जनरेशन में जो अपीयर होगा वो क्या होगा, तो एक कैपिटल बी एक स्मॉल बी होगा, यानी कि ब्लू अपीयर होगा। तो इसका आंसर क्या हो गया गाइज, इसका आंसर हो गया कि ब्लू ही अपीयर होगा। क्वेश्चन बी है what must be the percentage of the white flower in F two generation. F two generation में व्हाइट फ्लावर का परसेंटेज क्या रहेगा अगर एफ वन को सेल्फ पॉलिनेट कराएं तो, यानी इसको कैपिटल बी स्मॉल बी को कैपिटल बी स्मॉल बी को अगर इनको सेल्फ ओरिजिनेट कराएं तो क्या होगा, तो दो कैपिटल बी बनेंगे, कैपिटल बी स्मॉल बी बनेंगे गाइस, कैपिटल बी स्मॉल बी बनेंगे और एक जो आखिरी बन जाएगा वो स्मॉल बी स्मॉल बी बनेगा, पता ही है आपको। तो इसमें वाइट फ्लावर कितना रह गया, बस एक रह गया। तो यही पूछा गया है कि परसेंटेज ऑफ वाइट फ्लावर यहाँ पे क्या रह जाएगा, तो परसेंटेज ऑफ वाइट फ्लावर हो जाएगा 25%। चार चार टोटल थे, चार में से एक रह गया तो ओनली 25% रह जाएगा। नेक्स्ट है state the expected ratio of the genotype capital B capital B capital B small B in F two progeny. F two के प्रोजेनी में, ये ये वाले में, एफ टू वाले में, ये तो था एफ वन हमारा, एफ टू के प्रोजेनी में कैपिटल बी कैपिटल बी और कैपिटल बी स्मॉल बी का रेशियो क्या रहा, तो इसका रेशियो रहा वन रेशियो टू गाइज। तो यहाँ आंसर कर देंगे वन रेशियो टू। तो ऐसे आपको आंसर करने हैं, बहुत ही इजी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कोई ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं होते। हाँ, कुछ कुछ टर्म्स हैं जो याद करने वाले हैं, रटने वाले हैं, तो उनको आप लोग थोड़ा सा याद कर लेना, जैसे मेंडल के लॉज को याद कर लेना, ट्रेट किसको कहते हैं ये सब थोड़ा सा याद कर लेना, डोमिनेंट का क्या फीचर्स होता है, रिसेसिव का क्या फीचर्स होता है याद कर लेना। कुछ कुछ ऐसे मैं समझा भी दिया हूँ ऑलरेडी आपको, तो याद करने की उतनी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बट एक बार आप इसको ज़रूर देख लेना गाइस। नेक्स्ट कहता है we cross pure bred tall, tall वाले प्लांट्स को, तो pure tall capital T capital T ले लिए, with the pure dwarf, dwarf वाले प्लांट से यानी स्मॉल टी स्मॉल टी वाले से करवा दिए, पी प्लांट से, तो इनका कुछ एफ वन जनरेशन मिला, एफ वन जनरेशन इनका मिलेगा कैपिटल टी स्मॉल टी, यही एफ वन जनरेशन होगा गाइस। अब कहता है कि if now they self cross with the plant of the F two generation, अब अगर इनका सेल्फ क्रॉस होता है तो हम लोगों को फिर एफ टू जनरेशन होगा ऑब्टेन। हाँ होगा, बिल्कुल होगा। अगर इन्हीं का फिर क्रॉस कराएंगे guys, capital T small T का क्रॉस या सेल्फ पॉलिनेशन भी हो जाए तब भी ये एफ टू जनरेशन देंगे। तो एफ टू जनरेशन देंगे तो क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है what do the plant F two generation looks like. F two वाले जनरेशन में जो प्लांट्स होंगे उसमें से ज़्यादा कैसे होंगे, उसमें से ज़्यादा टॉल वाले होंगे, एक वो बस होगा जो शॉर्ट वाला होगा, ज़्यादा टॉल वाला होगा। Next, state the ratio of the tall plant to the dwarf plant in generation, three ratio one, three ratio one में होगा guys. State the type of plant not found in F two generation एफ टू जनरेशन में अपीयर नहीं हुआ हो बट अपीयर, सॉरी यहाँ एफ वन जनरेशन होना चाहिए, गलत टाइप हो गया है। एफ वन जनरेशन में जो अपीयर नहीं हुआ था लेकिन एफ टू में अपीयर हुआ, ऐसा टाइप ऑफ प्लांट बताइए। तो ऐसा टाइप ऑफ प्लांट है स्मॉल टाइप ऑफ प्लांट या ड्वार्फ टाइप ऑफ प्लांट। तो ड्वार्फ वाला एफ वन में अपीयर नहीं हुआ था, देखो एफ वन में तो ये टॉल ही रह गया था, लेकिन एफ टू में एक आखिरी वाला जो बनता है स्मॉल टी स्मॉल टी, ये ड्वार्फ रहता है। तो ड्वार्फ वाला है जो, जो एफ वन में जनरेट नहीं हुआ था लेकिन एफ टू में हो गया। तो दैट्स अबाउट इट गाइज, यही सारे क्वेश्चंस थे जो मैंने आपके लिए लाए थे, है ना। चलिए, तो आई होप सो आप इन सारे क्वेश्चंस को समझे होंगे। अप्रॉक्सीमेटली सात आठ दस क्वेश्चन हमने आपको करवाए, जिन क्वेश्चंस में बहुत ही इजी टाइप के लॉजिक थे, कोई ज़्यादा डिफिकल्टी नहीं थी। हाँ, एक दो नुम-, आ, मतलब क्रॉस ब्रीड वाले भी थे, तो क्रॉस ब्रीड वाले करवाने के समय आपको जीन का ध्यान रखना होगा, उनके रेशियोज़ का ध्यान रखना होगा, नहीं तो काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होने वाली है। हालांकि उतना भी नहीं होगा, आप लोग इजीली इसको बना सकते हो क्योंकि आपको मैंने इतने अच्छे से समझा दिया है चैप्टर को। हाँ, वीडियो को आप एक बार और देख लोगे तो और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा आपके माइंड में, ये अच्छे से सेट हो जाएगा गाइस। तो दैट्स ऑल फॉर टुडे। तब तक के लिए जल्दी से क्या करना है आपको तो पता ही है, वीडियो को कर दीजिए लाइक, अपने फ्रेंड्स के साथ कर दीजिए शेयर, और जल्दी से जल्दी घंटी वाले बटन और सब्सक्राइब वाले बटन को भी दबा ही दीजिए। चलिए तो फिर मिलते हैं गाइस अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।